Audio Jungle.
नमस्कार। BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। खबर बिहार के Samastipur से आ रही है, जहां जिला में अपराधियों के दिलो दिमाग से कानून का भय पूरी तरह समाप्त हो चुका है। रोजाना कहीं न कहीं से गोली चलने की सूचना मिलती रहती है। तभी तो mushrigharari थाना क्षेत्र के बरबटा गांव में गुरुवार की संध्या करीब पाँच बजे बेखौफ अपराधियों ने शशि राय के घर पर धावा बोलकर शशि राय के पिता को निशाना बनाकर गोलियों की बरसात कर दी। वो तो उनकी किस्मत अच्छी थी जो एक भी गोली उनको नहीं लगी। प्राप्त जानकारी के अनुसार बरबटा गांव निवासी बलदेव राय अपने घर के दरवाजे पर बैठकर कुछ काम कर रहे थे कि गांव के ही कुछ अपराधी उन पर गोलियों की बरसात करने लगे। बलदेव राय किसी तरह भागकर भुसकार के पीछे जाकर छिप गए, जिसके कारण उनकी जान बच गई। गोलियों की तरतराहट सुनकर आसपास के लोग घर से बाहर निकले तो उन लोगों ने देखा कि 20 से 25 की संख्या में हथियारबंद अपराधी अंधाधुंध फायरिंग कर रहे थे। अंधाधुंध फायरिंग होता देख गांव के लोग अपने अपने घरों में जाकर छुप गए। अंधाधुंध हुई इस गोलीबारी में बलदेव राय का कुत्ता भी जख्मी हो गया है, जो गोलीबारी के बाद से गायब है। आशंका यह भी जताई जा रही है कि अपराधी भागते समय कुत्ते को भी अपने साथ लेते चले गए। चश्मदीद लोगों का यह भी कहना है कि शशि राय का कुत्ता गोली चला रहे सूरज सिंह के हाथ को काटकर लहूलुहान कर दिया था, जिससे घबराकर उसने कुत्ते को गोली मार दी तथा शशि राय के दरवाजे पर बंधी गाय को भी लाठी डंडों से पीटकर अधमरा कर दिया। बलदेव राय का कहना है कि अपराधियों ने घर पर धावा बोलते ही अत्याधुनिक हथियारों से अंधाधुंध फायरिंग कर लोगों को दहशत में डाल दिया। सभी अपराधियों के पास हथियार थे। स्थानीय लोगों ने घटनास्थल से दर्जनों खोखा बरामद किया है। लोगों का यह भी कहना है कि फायरिंग कर रहे लोगों में से एक लड़का गोली का खोखा बरामद कर अपने पास रख रहा था, ताकि घटनास्थल पर कोई साक्ष्य न मिल पाए। घटना की जानकारी मिलते ही mushrigharari पुलिस घटनास्थल पर पहुंची, जहां से स्थानीय लोगों ने mushrigharari पुलिस को खदेड़ दिया। बाद में घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने mushrigharari दल सिंह सराय मुख्य पथ को एन एच अट्ठाईस पर छोटे लाल होटल के पास रुपौली हाई स्कूल के पीछे जाम कर दिया तथा प्रशासन विरोधी नारे लगाने लगे। जाम स्थल पर डटे आक्रोशित ग्रामीण अपराधियों की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े थे। स्थिति की भयावहता को देख स्थानीय mushrigharari पुलिस ने जिला से अतिरिक्त पुलिस बल की मांग की। जिला से अतिरिक्त पुलिस बल के साथ आए एसडीपीओ Samastipur ने जाम स्थल पर जाकर लोगों से बात करने की कोशिश की, लेकिन सड़क जाम कर रहे लोगों ने अपराधियों की गिरफ्तारी होने तक जाम नहीं तोड़ने की बात की, जिसके बाद एसडीपीओ Samastipur प्रीतेश कुमार ने हल्का बल प्रयोग किया, जिससे आक्रोशित ग्रामीण और ज्यादा भड़क गए, जहां आक्रोशित लोगों तथा पुलिस दोनों के बीच भिड़ंत हो गई। पुलिस ने जाम कर रहे लोगों से बिना बात किए लाठीचार्ज करना शुरू कर दिया।
जिससे आक्रोशित ग्रामीणों ने भी पुलिस बल पर पथराव करना शुरू कर दिया। इस पथराव में सैकड़ों गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए गए। दोनों ओर से लगभग दो घंटे तक पथराव होता रहा। अंत में बेकाबू ग्रामीणों को काबू में करने के लिए पुलिस ने दो आँसू गैस के गोले दागे, तब जाकर स्थिति नियंत्रण में आ सकी। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि पुलिस ने आक्रोशित ग्रामीणों को काबू में करने के लिए पाँच से सात राउंड हवाई फायर भी किया है। करीब दो घंटे बाद राष्ट्रीय उच्च पथ संख्या 28 पर यातायात बहाल किया जा सका। आरक्षी अधीक्षक Samastipur विकास बर्मन ने बताया कि गोली चलने की सूचना मिली है। विधि व्यवस्था को शांतिपूर्ण रखने के लिए घटनास्थल वाली जगह पर बल की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है। मामले की जांच की जा रही है। जल्द से जल्द अपराधियों की गिरफ्तारी कर ली जाएगी। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए BIHAR KI AWAZ के साथ। नमस्कार।
सर गाय है उधर गोली लगा हुआ चलिए। गाय उधर चले जाइए। गाय उधर गाय
उठा ले उठा ले।
हमको भी दूरा दो गोली मारा हम बच गए अपना भाग से हमको कुत्ता मर गया सर। हमको अपने मारा हम कहे पुलिस के हम, हम अटल थे।
हुई है?
अब ये मत एक घंटा हो गया सर।
कौन गोली चला रहा था?
बड़े बाबू चला रहा था पवन सिंह चला रहा था।
सबके पास सर कौन चीज से चला रहा था?
अब बड़की बंदूक रख लेता छोटी पिस्टल रख लेता।
सबके हाथ में
सबके हाथ में हथियार था दस आदमी पंद्रह आदमी की संख्या में था एक दो
में दो दो था।
पैदल था या मोटरसाइकिल से
सब पैदल था सब पैदल।
क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम बालदेव राय।
आपको भी लगा है?
नहीं हम बच गए सर, हम उलट गए सर।
ये बच गए।
इन पे गोली चला लेकिन भगवान के भरोसा से बच
चला हमको गोली गोली चला गोली गिर भी गया वहाँ पर।
हाँ।
इधर भागे हैं तब बच गए।
हटा दिया लाठी से।
गाय बच्चा दोनों को। गाय बच्चा को
उसके साथ पहले से दुश्मनी भी थे का, था क्या?
दुश्मनी नहीं हम पर केस किए हुए पाँच दिन पहले दस दिन पहले हाथ में गोली मार लिया हम पर केस कर दिया। सन्नी सिंह से पोती को ब्याह कर दिया हमको सब बातों को फंसा दिया। दुश्मनी इसी बात का हमको कुछ नहीं करते हमको फंसा देता है।
नाती पोता को खिला रहा
देता है। ब्याह कर लिया सन्नी सिंह का केस हम पर है। हमको चौबीस महीना बेटा जेल काट का आया अभी।
जिस लड़की के लिए केस किया था वो लड़की घर पे आती है।
वो लड़की से है। अभी घर पर लड़की है वो। सन्नी सिंह भी यही है।
सब खिलाती है।
आपको बेवजह फंसा दिया
बेवजह फंसा रहा है। हम तीन साल से दो को बेटा लगा जेल में है। हम क्रिमिनल लाते तो हम बुरचौती भाई झोपड़ी बाँध कराते हम हम पक्का नहीं पीटते थे हवेली नहीं पीटते थे हमको पैसा नहीं होता।
शशि आप ही का लड़का
जी सर हमारा लड़का है शशि। हमको कोई कहीं कोई घटना नहीं करता कुछ नहीं करता। हमको निर्दोष के सब फंसा फंसा के हमको चाहता है कि हमको क्रिमिनल बना दे।
आज ही अगर सर अपना ही समझिए भगवान बचा है इनको न इन पर जो वार कर रहा था मैंने आँखों देखा समझिए वो भुसका भुसकार नहीं रहता ना तो इनका जान जो है सो एकदम जोखिम में था सर। मैंने चला गया।
से चला रहा था गोली?
वो अब सर नहीं नहीं अरे अरे
फोर्टी सेवन
अरे वो जो है छोटका वाला जो है सो रखले था पिस्टलो था कुछ को कुछ को जो थ्री नट्टा भी हाथ में था दूगो एगो दूगो फोफा वाला था वो भी दो नलिया भी चला रहा।
क्या क्या नाम था उसका? चलाने वाले व्यक्ति को पहचाने आप लोग?
नाम जो है सब सब तो लोकले है सर सब जो है सो सब वहीं का है क्या कहते हैं मठे पर का है। एक के परिवार बने वही सब पूरे अथी है।
सब पहचान हुआ है सब देखा हुआ है।
हाँ।
चलिए चलिए।
सब जानता है प्रशासन सबके पहचान।